दोस्तो नमस्कार मैं संजय मग्गू और मवजूद है देश रोजाना के डिजिटल मीडिया मंच पर हर्याना विधान सभा का चुनाव मैं आपसे कई वीडियो में जिक्र कर चुका हूँ पहले भी कि हर्याना विधान सभा चुनाव को लेकर जो कॉंग्रेस पार्टी के अंदर जिस प्रकार की स्थिती वनी जिनको लगता था कि अब की बार हर्याना के अंदर सत्ता में आना तय है या उनकी सत्ता में वापसी हो सकती है दस साल बाद जहां Congress को जटका लगा वहीं इस result के बाद चुनाव परिणाम के बाद में अगर मैं यह कहूं कि Congress के जो बड़े नेता है चाए वो प्रदेश तरके हैं चाए वो राष्टियस तरके हैं इस हार को लगता है पचा नहीं पा रहे हैं और इस सब के बाद में तमाम प्रकार के जतन परियतन और यह सब चल रहा है और इसी दिशा में इसी कडी में जो Congress के परदेश अद्यक्स चौधरी उद्यभान ने अभी हाल ही में एक आठ सदस्य कमिटी बनाई जिसके चेर्मेन करन सिंग दलाल हैं जो यह जांचेगी खासकर हर्याणा के तरेपन उन केंडिडेट से Congress के प्रत्याशी जो विधायक नहीं बन पाए जो चुनाव हार गए उनसे बादचीत कर Congress की जो कमिटी बनी है करन सिंग दलाल के नित्रताओं में यह कमिटी यह जांचेगी कि आखिर वो चुनाव क्यूं हार गए कल बैठक हुई थी करन सिंग दलाल उस बैठक के अंदर थे चौधरी उदयबान जो परदेश Congress के अध्यक्ष है वो थे और अभी हाल ही में नव नियुक्त जितंदर बगेल जो हर्याना Congress के सह परभारी है जिनकी एक आएक नियुक्ती हुई है जिसका पता भी नहीं चला त उस बैठक के अंदर जितंदर बगेल भी थे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि हर्याना के अंदर जो Congress की शिकस्त हुई है Congress की जो हार हुई है उसको ले करके एक तरफ जहां पैरलर हर्याना परदेश Congress Committee चल रही है वहीं अगर मैं यह कह दूँ कि Congress काला कमान अपने तरीके से इसकी अलग प्रकार से सरजरी में लगा हुआ है जितंदर बगेल की जो एंट्री हुई जितंदर बगेल को जो हर्याना परदेश Congress Committee का सह परभारी बनाया गया और वो भी गुप-चुप तरीके से जिसका कुछ पता नहीं चला तो आप मान करके चलिए कि आने वाले दिन चलते खुद भी कह चुके हैं कि वे काम नहीं समाल सकते लगता है कि सबसे पहले उन्हीं पर गाज गिरने वाली है कि मैं आपसे बात कर रहा था कि तरेपन कैंडिडेट्स तरेपन प्रत्याशियों के साथ बातचीत और उसके बाद में यह निकाला जाएगा कि आखिर हार क प्रत्याशी बता सकता है पूरी तरह से कि हार का कारण क्या था क्या किसी भी परिक्षार्थी को पता लग बाता है कि वो परिक्षा में आखिर फेल क्यूं हुआ क्योंकि परिक्षार्थी हमेशा कहता है कि उसने तो पेपर बड़ाच्छा किया था उसने तो पेपर के जो दोशारोपन हुआ करता है परिक्षार्थी कभी ये नहीं कहता कि मेरी तयारी कमजोर थी परिक्षार्थी हमेशा ये कहता है कि out of syllabus question आ गए थे पर्चे के अंदर जो paper था परिक्षापत्र था उसके अंदर जो question यानि कि सवाल प्रशन थे वो out of syllabus थे वो उनके syllabus से बाहर के आ गए थे बात दोस्तों या भी आती है कि जब वो पर्चा होता है और पर्चे से होने से ले करके और उसके result में अगर सेम ऐसी कहले जो election की process है कि चुनाव होने से ले करके और चुनाव का परिनाम आने तक एक समय जरूर होता है हर्यारा विधान सभा का ही देखें कि 5 अक्टूबर को चुनाव हुआ था और 8 अक्टूबर को चुनाव का result आया था चुनाव होने के बाद में 5 अक्टूबर से ले करके और 8 अक्टूबर की दोपहर तक कॉंग्रेस का कोई भी नेता ये मानने को तयार नहीं था कि उनकी परिक्षा ठीक नहीं हुई कॉंग्रेस का कोई भी नेता ये नहीं कह रहा था चुनाव यानि की जो गिंती हो रही थी 8 अक्टूबर को जब 11 बजे के बाद चुनाव परिनाम बदलने शुरू हुए तो उसके बाद में कॉंग्रेस के नेताओं ने कहना शुरू किया कहीं उन्होंने ये कहा कि 90% बैटरी है कहीं उन्होंने कहा कि EVM के अंदर गड़वड थी कहीं बाद चली कि CCTV कैमरे बंद हुए खेर CCTV कैमरे को ले करके तो कुछ लोग कह सकते हैं कि उन्होंने कंप्लेंट पहले दर्ज कराई थी लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात ये है कि चुनाव परिनाव आने के बाद आखिर ये सारी वातें क्यों चली जैसे मैं आपको बता रहा था कि परिक्षार्थी हमेशा कहा करता है कि पेपर आउट ओफ सेलेबस आ गया था अब तरिपन कैंडिडेट जो चुनाव हारे थे उनकी बैठक होगी नौतारिक को नौतारिक को उनकी बैठक होगी और उस बैठक के अंदर कॉंग्रेस के जो जो फैक्ट फाइंडिंग कमेटी हर्याना की बनी है जिसके अंदर करन सिंग दलाल है जिसके चेर्मैन है करन सिंग दलाल और उस कमेटी में जिसमें मेंबर है आफताव एहमाद जिसके अंदर मेंबर है विजे परताब सिंग जिसके अंदर मेंबर है जिसके अंदर मेंबर है भाटिया साभ ये तमाम जो नेता और जिसके अंदर सदस्य हैं और वो बैट करके जाच करेंगे कि आखिर हार क्यों होई मलीशा सांगवान भी होंगी उनके अंदर जो एक कमेटी बनी है दोस्तों इसके अंदर पांच लोग तो वो हैं जिन्नोंने भ वालिका विधानसभा चुनाव हारा और तीन लोग इस कमेटी के अंदर और लिए गए हैं चुनाव हारने वाले लोग क्या जवाब देंगे अब कॉंग्रेस की जो कमेटी बनाई गई है राजनितिक सूत्र बता रहे हैं कि यह कमेटी उन केंडिडेट से कह रही है जो चु की हैं बातें बहुत गजब की हैं कि वो अपने रिकॉर्ड के साथ आए अब आखिर उसका रिकॉर्ड कैसे मिलेगा जिसके अंदर वो बताएं कि कॉंग्रेस के फलानेता उनके खिलाफ थे वो कैंडिडेट चाए उस कमेटी के मेंबर है और चाए कमेटी के मेंबर नहीं है वो कैसे बताएंगे और फिर जो चुनाव हारने वाले लोग वो कैसे बताएंगे हलांकि जिन्नोंने बताना था शमशेर गोगी सरीखे लोग तो बता चुके कि भुपेंदर सिंग उड़ा जी ने विरोध किया अंबाला के जो कैंडिडेट थे परी वो भी कह चुके कि उन कौंग्रेस की जो फैक्ट फैंडिंग कमेटी जो बनाई गई है हार की जो समिक्षा कर रही है हार के कारण क्या थे वो अब इसकार legal process में जाने की तयारी में भी हैं कानूनी लड़ाई में भी दोस्तों एक कानूनी लड़ाई तो कॉंग्रेस के अंदर भी होनी चाहिए, क्योंकि ये तमाम कॉंग्रेस के कारे करता चाहते हैं, एक लड़ाई कॉंग्रेस के अंदर भी होनी चाहिए और वो कानूनी लड़ाई को ऐसी होनी चाहिए कि जिसको आला कमान मान ले जिसको कॉंग्रेस का आला कमान स्विकार कर ले और उन नेताओं पर फिर आरोप तै होने चाहिए कि जिन पर ये आरोप लगे हुए हो कि इन लोगों ने चुनाव के अंदर कॉंग्रेस को हराने का काम किया यानि कि जिन कॉंग्रेसियों ने कॉंग्रेस में रहे कर कॉंग्रेस को हराने का काम किया उन पर कौन सी दंड सहिता के तहट कारवाई हो जो कॉंग्रेस की कौन सी ऐसी दंड सहिता बनी होगी जिसमें उन पर action हो ये बहुत सारे सवाल हैं जो आने वाले दिनों में Congress के नेताओं के सामने मूँ बाए खड़े होंगे अब संभवता जब तिरपन लोगों से बातचीत होगी जिनकी बैठक बुलाई गई है तो संभवता कोई बड़ी बात नहीं है उस बैठक के अंदर वो तमाम गिले शिक्वे शिकायते और वो बाते सामने आई जिसके अंदर की Congress के नेता एक दूसरे पर आरोब लगाते हुए दिखाई देंगे कि इन लोगों ने हरा दिया खेर नौतारिक को क्या होगा अब इंतजार उसका होगा क्योंकि Congress के प्रदेश अद्यक्ष चौधरी उद्यभान ने जो कमेटी बनाई है करण सिंग दलाल के नेत्रतों में उसको समय दिया एक सब्ताहा का कि एक सब्ताहा के अंदर वो अपनी रिपोर्ट दाखिल करें वैसे आपको दोस्तों क्या लगता है कि क्या हर्याना की जो यह फेक्ट फाइंडिंग कमेटी चाहे केंद्र की तरफ से बनाई गई थी और या फिर हर्याना की तरफ से बनाई गई क्या यह वाकई उस तहह तक जा पाएगी कि Congress की हार के कारण क्या थे और अगर वाकई वो जा करके और सही रिपोर्ट Congress आला कमान को दे देंगे तो क्या फिर Congress आला कमान इतनी मजबूती से कोई फैसला कर पाएगा कि जिनकी वजह से Congress हारी हो खासकर अपनी पारिटी के नेता और पर एक्शन हो और वैसे आपको क्या लगता है कि Congress को हराने के अंदर Congress का अपना कितन योगदान था कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं जुड़े रहे हमारे साथ देखते रहें देश रोजाना